जहन दोस्तो गुर्कुल परवार में आपका स्वागत है आज हम लेकर आए हैं आपको यूपी त्रिपल एसी पैड़ दोजार बाइस का पेपर आज हम दोजार बाइस के पेपर पेपर पे चर्चा करेंगे दोजार बाइस में दो दिन पेपर हुआ था पंदरा और सोला अक्टूबर को तो आज हम लेकर आए हैं पंदरा तारीक की प्रिथम पाली का पेपर ठीक है आज हम इस पे चर्चा करेंगे इससे आपको पता चलेगा कि एकजाम में किस तरीके के पिष्ण पूछे जा रहे हैं और कैसे पिझे पूछा ने किया पेट एनाटी का यह आपकी परिच्छा में बहुत मदद करेगा फिर आपको वही पढ़ना है जो परिच्छा में पूछा जाता है तो जरूर दीखिए अगर आप पैट की परिच्छा देने वाले हैं तो यह सैसन आपके लिए बहुत उप पेपर था पंदरा तारी की प्रतम सिप्ट का आसान पेपर था इसमें जीएस के नॉर्मल पेशन रखे गए थे पागी पैट का जो 2022 का दूसरी पाली पंदरा की दूसरी पाली उसका पेपर थोड़ा अच्छा था देखते हैं कैसे पेशने पूछ रहा है कि हरित करांती की र एम एस स्वामी नाथन स्वामी नाथन यह थो भारत में हैं लेकिन बिश्यों में पूछा जाता है बि weakest में commence की जनक ये कौन थे नौर्मन बूर्लांग ये बिस्स में थे ये पूछा जाता है हरित क्रांती थी क्या समझना हरित क्रांती थी इस क्रांती से जो खादान फसलों थी उन पर ब्यापक प्रभाव पड़ा था किरसी से संबंदित है और किरसी की उपच बढ़ गई थी इसमें क्या रणनीती बीज तो इसमें रणनीती का हिस्सा था उच उपच देने वाले बीजों को विक्सित किया गया था जो जिन से उपच बढ़े सचाई के अच्छे साधन उपलब्द कराए इस सचाई के साधनों का प्रियोग उपलब्द कराई गई थी रासायनिक और बरक और कीटनासक का भ भी ध्यान रखना तो यह सभी हरत करांती की रणनीती का हिस्सा है अगला पिशन देखते हैं निम्लिखित मैंसे किस नदी को बिहार का सोग की बात करें तो कौन सी नदी है बिहार का सोग है को सी नदी हम यहाँ जादा विश्तरित चर्चार ना करते हुए आपको एक पैट बंगाल का सोग ध्यान देना सोग से तीन नदियों के बारें पूछा जाता है एक तो कोसी नदी बिहार का सोग दामोदन नदी बंगाल का सोग और एक और है महा नदी महा नदी इसको औरीसा का सोग कहते हैं औरीसा का सोग यह भी ध्यान रखना यह तीन पिशन पूछे जा उसका निर म Missouri सक्विकास निकी राष्टि बिंगास पहली है तो को समय चलता था यूजना आयोग तो इसके विकास किया था विकास और अटिम स्विक्र्थी दीठी राष्टि बिकास परसथ द्वारा अब यूजना ऑए रिक जगह पर क्या गया नीटी यह विध किन कर talk अगला पेशने कुछ टाइप नहीं हो पाया था तो हमने लिख दिया कह रहा है किसी भी विकासील अर्थवेवस्ता के आरंबिक छेत में अधिकांस गद्विदिया किस छेत से संबंदित होती है मतलब कोई भी देश होता है जब वो विकासील होता है विकास की रा पे चलता है शुरूबात करता है विकास की तो वो आरंबिक छेत में उसकी किस छेत में जादा गद्विदिया करता है प्राथमिक तिर्तियक या सूचना प्रदोग की या दुतिये तो आरंबिक छेत में प् किरसी किरसी और पसुपालन कोई भी विकासियल देश सबसे जादा किरसी पर डिपेंड होता है शुरुवाती फेस में जैसे भारत की अब ध्यान देना 1950 में भारत की GDP में GDP में GDP में किरसी का योगदान कितना था 55% और अब कितना है अब है कितना मात्र 29% कितना 29 मतलब यह है कि जैसे जैसे विकास्ट होता जाएगा देश का तो किरसी प्राथमिक छेत्र की जो उपयोगता है और फ्राथमिक और छेत पे जो निर्भरता है वो कम होती जाएगी और हम लोग दुती और तिर्तियक छेत की तरब बढ़ते जाएगे यही पूछ रहा है कि आरंब में जो भी देर बिकासील है वो आरंब में प्राथमिक छेत पर निर्भर होता है अगला प्रिश्ण निमलिखत में से कौन सा बारेजजग बैंक नहीं है बारेजग बैंक क्या होता है बारेजग बैंक वो बैंक होता है जिनमें हम लोग आम आदमी खाता खुलाता है धन्जमा करता है उनसे रिन प्राप्त करता है यह सब बारेजग बैंक है जो हम लोग अपने आसपास देखते हैं स्टेड बैंक है HDFC यह सब बारजजग बैंक है तो इसमें पूछा है कौन सा नहीं है ध्यान देना नहीं है तो कौन सा नहीं है भारती स्टेट बैंक बारजजग बैंक है IC ICI bank यह भी बाड़जिग bank सिडवी यह बाड़जग bank नहीं है ये क्या है भारत का लगव गयव bank मतलब ये उद्ध्योग छेतर्व में io लोगिक गतविदियों में ये बित का मतलब रिल देने का काम करता है और ये bank HSBC प्रसुजदी यह भैंक भी बारेज़ेग बैंक है और यह कहां का बैंक है इंग्लेंड का बैंक है यह भी द्यान रखना कानून के द्वारा इस्थापित किया जाएगा मतलब बिधी बनाकर क्या निर्माड होगा बैधानिक निगम को स्थापत किया जाएगा बिदी द्वारा ये भी द्यान डगना अगला पेशन है भारत की संग कारकारणी में निमलिखित में से कौन सामिल नहीं है द्यान देना नहीं है संग की कारकारणी में कौन सामिल नहीं है राष्टपती तो है प्रधान मंत्री भी है है ना र अगला पिश्ण देखते हैं अगला पिश्ण कह रहा है निम्लिखित में से कौन सा अन्षेद भारती सम्मिधान में सर्वोच नियालय की स्थापना का गठन स्थापना और गठन के बारे में तो सर्वोच नियालय कौन से अन्षेद में अन्षेद 124 में और बात करें अगर हम उच्छ नियालाई की उच्छ नियालाई का गठन के सनचीर में यह है दो सो चौटा में यह भी याद रखना अगला पिंड देखते हैं मौलिक अधिकार को लागू करने की सकती है किसके पास है संसत के पास उपराष्ट पती के पास इनमें से कोई नहीं यह सरवोच नियालाई और उच्छ नियालाई तो आपको बता दे कि मौलिक अधिकारों को लागू करने की सकती सरवोच नियालाई के पास भी है और उच्छ नियालाई के पास भी है दोनों के पास है ठीक है अगला पिशन है भारत में राष्टी मानवा अधिकार आयोग निम्लिखित में से किस मंत्रा लाए के अधीन है तो राष्टी मानवा अधिकार आयोग इसकी इस्थापना कब हुई थी 1993 में इसकी इस्थापना हुई थी और ये ग्रह मंत्रा लाए के अधीन आता है किसके कि रहमन्तर लेगे आगे चलते हैं अगला अग्ला नमारा कहा रहा है निम लिखित में से किसी केंड साहसेत प्रदेश में उच्छन्यालय इस्थापित करने का अधिकार ए नमें से कौन संसर राष्ट पती या सरव उचन्यालाय कौन है ऐसा, जो केंसासित प्रदेश होते हैं अपने उनमें उचन्यालाय स्थापित कर सकता है, तो ये स्थापित कर सकता है कौन? संसर, संसर विधी बनाकर यहां पर उचन्यालाय की स्थापना करेगी, अगला पेशन कह रहा है, और नहीं है आप ध्यान रखना ये कैसा रेशा है ये किर्तिम रेशा में अगला पर तारों पर निर्वर करता है अगर अधिक है तापमान तापमान अगर अधिक है तो तारे का रंग कैसा होगा नीला ये पिश्ण पूछा जा चुका है और अगर तापमान कम है तो तारा किस रंग का दिखेगा लाल रंग का तो जो लाल तारे होते हैं उनका तापमान कम होता है और जो तारा नीला दिखाई देता है उसका तापमान अधिक होता है ये भी याद रखना कहा है नेम लिखित मैंसे कौन सी गैस में के लिए जिमेड़ में दा रहे है तो ग्री आपके सामने वह भी लेकर आएंगे अगली बार करा है निमॉनिया मानाव- चरोई किस अंको प्रभावित पूचा गया र इसमें अभी प्रेक्टिस सेट करा हैं पंदरा Fraser अगर जिसने भी देखे होंगे तो तो वह इन मे ऐसे लगबग प्रिश्ण कर ले गा किए सब अगर जिसने हमने जैसे अभी practice set कराए हैं 15 practice set अगर जिसने भी देखे होंगे तो वो इनमें से लगबग प्रिश्ण कर लेगा क्योंकि practice set में सब हम यह सब प्रिश्ण कराए हैं और जिसने भी नहीं देखे तो playlist में जाके देख सकते हैं बाकि अब हम UP SSS PAT के लिए भी GKGS का practice practice set रोज लेकर आएंगे ठीक है तो पूछ रहा है निमोनिया मानों सरीर के निमलिके तुमेंसे किस अंग को प्रभावबत करता है तो किसको प्रभावबत करता है तो प्रभावबत करता है और इससे होता क्या है प्रो में सूजन आ जाती है प्रो में सूजन आ जाती है अग पेपर आहां थैक्दम स्कोर कर सकते था इसमंगा बना करते जाएगा जी-कै-जी-एस ऐसी नौर्मल पूछ दाएगी और जीके-जी-एस कम से कम पचास कुछань पूछे जाते हैं जी-कजी-एस इसमें से हमने वही कुछष्ञ रखे हैं जो मतलब करेंट की की बसकर तो current के question हम नहीं लाए क्योंकि 2022 की current आपकी कोई मतलब की नहीं है बाकी ये सारे पेपर के ही है और फश्ट वाली के हैं आप पेपर देख सकते हैं कह रहा है निमलिकत में से भारत का कौन सा पडोसी देश नहीं है द्यान देना नहीं है तो भारत के पडोसी देशों की बात कर से है ना और दो देशों की सीमा जली सीमा जल से लगती है जली है जली सीमा से लगने वाले दो देश कौन-कौन से है एक तो स्री लंका है और दूसरा माल दीप है ये भी ध्यान रखना और स्थल से लगने वाले साथ देश कौन-कौन से है वो भी याद रखना हम बता दे र पूछ रहा है अंतराष्टी जय बिविट्टा दिवस तो हमने आपको बताया था एक तो बताया था बाइस मार्च है ना बताया था प्रेक्ट सेट में बाइस मार्च एक बताया था बाइस अपरेल और एक बताया था बाइस माई तो बाइस माई को क्या है अंतराष्टी जय बीप्ता डिवस 22 मार्ज को क्या है जल दिवस जल जल डिवस खास ठीक है और 22 अफ्ररेल को क्या है लिए पृट भी दिवस प्रिट भी दिवस यह याद रखना यह कई बार एकजामों में repeat पूछे जाते हैं ये पूचा स्प्षराइब यह 한데 और यह और यह कर निमिक टेक्ट में से कौन सा पिस्ट Что क सबसे बड़ा नदी दीव है और यह भारत का पहला भारत का पहला नदी पितल़ यह यह अन रखना तो यह कौन है यह माजुली दीव माजुली दीव और यह का है असम में कौन सी नदी पर है यह ब्रह्मा पुत्र नदी पर यह भी ध्यान रखना ठीक है अगला पिश्ण अगला पिश्ण कह रहा है निमलिखित में से हंगरी की राष्टी मुद्रा क्या है हंगरी की राष्टी मुद्रा वहां क्या चलता है वहां क्या चलता है हंगरी म की मुद्रा का नाम फैरेट है ध्यान रखना वो भी हंगरी फैरेट ठीक है कई देशों की मुद्रा है फैरेट उसमें से हंगरी की भी है सुतंता के बाद भासा के आधार पर बनने वाला पहला राज का नाम अताई है तो सुतंता के बाद भासा के आधार पर उन्नी सो राज पुनर्गठण अदियम उसके तहत कितने चवुदा राज बनाये गए थे चवुदा राज और छै किनसासित प्रदेश यह ध्यान रखना यह भी पूछा जाता है शुरूबात में हमारे यहां चवुदा राज थे और छै केनसासित प्रदेश थे अगला प्रिश्णा लोक सभा में पद्धारन करने की निमतम उम्र द्यान देना लोक सभा की पूछ रहा है तो लोक सभा की उम्र कितनी है 25 वर्स लोक सभा की भी है और याद रगना बिधान सभा की भी है बिधान सभा ये दोनों की उम्र कितनी है 25 वर्स तीस वर्स किसकी है एक तो राज सभा की ह राजसभा और विधान परिसद इन दोनों की उम्र कितनी है तीस वर्स किसकी है बताइए यह पंचायती चुनाओ लडने की या अकर तुम प्रधानी का चुनाओ लडना चाहते हो तो तुम्हारी कम से कम उम्र कितनी होनी चाहिए एक किस वर्स पंचायती चुनाव ठीक है और अठारा वर्ज यह तो आपको पता है मतदान की उम्र है मतदान की उम्र कितनी है अठारा वर्ज यह भी याद रखना है अगला पिशन कह रहा है UNFCCC इसका अर्थ निमलिखित में से क्या है तो UNFCCC का अर्थ है United Nation Framework Convention on Climate Change इसको हिंदी में क्या कहते हैं हिंदी में कहते हैं जलवायू परवर्तन पर संयुक्तराष्ट फ्रेमबर्ग सम्मेलन यह हिंदी बाला भी याद रखना नौटंकी किस राज का लोकुन रत है तो नौटंकी कहां का है अपने उत्तर प्रदेश का बगदे को कितने आसान प्रिष्ण पूछे गए थे ऐसे ही पूछे जाएंगे ज्यादा कठे नहीं पूछे जाएंगे हम ये डेड़ महीने में आपको जो भी प्रेक्टिस सेट कराएंगे करना आपको देखे ना कम से कम 50% से ज्यादा प्रिष्ण हमाई प्रेक्टिस से देखने को मिल जाएंगे किरल का लोकुन रत बताओ किरल का क्या है बताओ किरल का बताओ किरल का अब आप बताओंगे किरल का लोकुन रत क्या है करना टक का हम बताओं दे रहें यक्छगान यक्छगान आंद प्रदेश का क्या है कुची पूड़ी और केरल का क्या है अब हम बताओंगे कुद क्थकली क्थकली ये केरल का ये यह भी याद रखना अन्तराश्टी ओलंपिक समथी का मुख्याल है बताना है कहा बताओं है ये कहा है मुख्याल लुसाने सुल्य लेड़े निमलिखित मैंसे किस प्रिसिद्ध पुस्तक पावार ओफदा माइंड लिखी है किस ने लिखी बताइए पावार ओफदा माइंड पुस्तक किस ने लिखी यह पुस्तक किस की है यह पुस्तक है स्वामी बिबे का नंद की प्रिसिद्ध पुस्तक संघ्मरमर पर पित्रा दुरा सैलिंग्यार रंगीन पत्थर की जडाई का कार Neighbara कि समय में लोघ प्रिया हुआ गतो यह पृष्णबूतता है और किस के समय में सुरू हुआ यह भी पिशन पूछता है तो सुरू की बात करें तो यह हुआ था सुरू बात जहांगीर के समय में जहांगीर और अगर लोग प्री की बात करें या बहुत अधिक ज्यादा मात्रा में या अधिक उपयोग किया था किस ने किया था इसका सबसे ज्यादा प्रियोग सबसे सेली का साजान कराय था क्योंकि ताज महल में इस सेली का बहुत व्यापक रूफ से इस्तमाल किया गया है ये भी याद रखना कह रहे हैं निमलिखित मैंसे किस योग मैं तावे का पहली बार प्रियोग किया गया कितना आसान प्रिश्ण में पूछा गया है देखो पैट में तावे का प्रयोग तामप्योग में इसी लिए तो इसका नाम तामपिशाण योग रखा गया था क्योंकि पहली पार 5 से को तामपयोग किया गया था अगला पिष्ट निमलिकित में से किस इस्थान पर बहुत संगिती का आयुजन पाटल पोत्र में कौन सी हुई थी दूसरी थी पाटल पोत्र में कों सी थी सरी और इस समय सासर कौन था कख scoring और कस्मीर में इसमें चौथी उई थी चौथी और इस समय सासक था कनिस्क कि ये भी आद रखना है और अगला पिस्ट कहरा है निम्लिकित में से कौण वैब यह जिसका नाम देव नाम प्रिय दर्सी देव नाम प्रिय और प्रिय दर्सी भी था तो यह किसका नाम था सब को पता है आसान पिशन पूछे गाएते देखो मौर समराथ असोक ठीक है ऐसे पिशन पूछे जाएंगे घबराने की जरूरत नहीं है जीएस में पैट में ज्यादा टप नहीं पूछा जाता है कह रहा है जब इस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना हुई तब भारत में निमलिखित में से किसका सासं था तो इस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना का हुई यह बताईए यह स्थापना हुई 31 दिसंबर 31 दिसंबर 1620 में और इस समय कौन था भारत में सासक तो थे सप्ट आई तब भारत आय जब भारत आई पूत्र जहांगीर जहांगीर की समय में ईश्टजिंडिया कंपनी ब्हारत आई थी यह याद रखना तो का समराज था मोगल समराज थे अगला पिष्ण भूधान गिरामदान आंदोलन निमलिखित में से किस के द्वारा सुरू किया गया था आपको हमने पढ़ा चुके हैं यह पिष्ण किसने सुरू किया था बिनोगा भावे ने उनीश सु इंक्यावन में कहां से तेलंगाना के पोचम पली गाउं से यह भी बताएं अगला पिष्ण डांडी नामक यात्रा की दोरान निमलिखित में से किस समाजिक कारकरता ने गांदी जी को आंदोलन को केबल पूर्सों तक सीमित ना रखने के लिए राजी किया था मतलब इन समाजिक कारकरताओं में से किसने गांद चटो पाद्या इन्होंने राजी किया था एक आद दो प्रशन अच्छे हैं उसमें बाकी सब आसानी है कह रहा है राष्टबाद की पहली इसपष्ट अव्यक्ति निमलिखित में से किस क्रांदी में मिली थी कितना फेमस है राष्टबाद की क्रांदी किस से मिली थी फ्रा की क्रांथी कब हुई थी 1917 ये डेट याद रखना और एक चीन की क्रांथी चीन की क्रांथी 1911 ये तीने याद रखना बिस उतिहास से ये डेट बहुत पूछता है अगला पिश्ट में सरकार ने निम्लिखित मैंसे किस अधनियम के कारण बंबई से सिंध्प्रांद का निर्माड दिया था मतलब पहले जो सिंध प्रांत था ये वंबई का ही हिस्सा था वंबई के ही अंतरगत आता था फिर एक अधनियम आया भाराज सासन अधनियम 1935 इसके तहट वंबई से सिंध प्रांत को अलग कर दिया गया था अगला पिश्ण प्रसिद्ध मेंद युद्ध का नारा डिल्ली चलुक्तने दिया था ये नारा दिया था इंये सवाच्चंद्र बोश्ण सबस्द निमलिकत मेंसे कों जनिसंख्या विद्रन कि उप्रभावित करने वाला आर्थिक सिकेट कारण द्यान देना आर्फिक कारण नहीं है कौन सा का नहीं है इन मैसे खनेज और दोगी करन पानी की उप्रवता या सहरी करन मतलब जशन helper का रहा होता क्या मैं होता है जर्ण समझेंगे जैसे अभी जो अलग अलग जएतर में बिक्री हुई हैं इससे पूछ रहा है कि आर्थिक कारण इसका जन्संक्या फैलाओ का आर्थिक कारण क्या नहीं है खनिज खनिज की बात करें तो यह आर्थिक कारण है जहां भी खनिज होगा वहाँ दंदे जाएंगे रोजगार के लिए जाएंगे वहां भी जाकर बसेंगे पानी की अर्थिक कारण नहीं है क्ALLY क्योंकि पानी की उपलब द्दीता तो गायं में भी है लेकिन फिर भी लोग सहर की तरह रह SCP पलायन खर रहा यह सहरी करण ये भी आर्थिक कारण है क्योंकि सहर में रोजगार के अफसर जादा है नौकरी जोब मिल जाती है असानी से कोई भी अपना काम धंदा शुरू कर लेते हैं लोग तभी तो सहरी करण की तरह भाग रहे हैं तो ये तीनों आर्थिक कारण हैं और आर्थिक कारण क्या नहीं है पानी की लबदताई, ये आर्थिक कारण नहीं है अगला पिष्ने बिस्व की सबसे उची चोटी माउंट ऑबरेश्ट किस के बीच में है मतलब किन दो देशों के बीच में भारत भूटान के, नेपाल तिबबत के, भारत और नेपाल के, तो मांट एवरेश्ट की बात करें, ये नेपाल देश है, ये क्या है, नेपाल, और यहाँ पर है तिबबत, यहाँ पर कौन सा देश है, तिबबत, तिबबत देश है यहाँ पर, लेकिन चीन ने इस पर कबजा करके रखा है कीनने से गुलाम करके रखा है चीन का कब्जा है ब का चीन का कबजा है इस पर है और चो मांट пять रेस्ट है नेपाल और तिब्बत के बीच में यहां पे है ठीक है और इसकी अचाई कितनी है मांट आप्रेस की बताई है 8849 8849 मीटर ठीक है तो ये किंद्विसों के बीच में नेपाल और तिबबत के बीच में अगला पिश्ण कह रहा है निमलिखित मैं से भारत में अक्टूबर गर्मी का मुख कारण अक्टूबर गर्मी का मुख कारण क्या है आपने देखा होगा कि अक्टूबर के महिने में अधिकतर गर्मी पड़ती है उसकी बज़े है लोटता हुआ मानसूँ जब भारत में जो मानसूँ जून जुलाई में जाता है ना उत्तर की तरफ वही मानसूँ जब लोट के बापस आता है तो दिन बार बादल चाहे होते हैं जब बादल चाहे होते हैं तो आधरता बढ़ती है और उच्च तापमान होता है आधरता बढ़ती है तो तापमान भी बढ़ता है तो इसका आंसर क्या हो जाएगा उच्च तापमान और उच्च आधरता के कारण अक्टूबर में गर्मी होती है और यह इसका रीजन है लोटता हुआ मांसून और यह हमारा लास्ट प्रिश्ण है कहरा है भारती मानक समय ग्रीन बिच माध्यां समय MTS से कितना आगे है तो भारत की मानक समय रेका कितनी है कितनी कितनी है अगर एस से पूर में चलेंगे तो यह मतलब ऊत्तर की तरब चलेंगे ब्रभारत पड़ेगा ऐसे एक डिगरी करके यहां के 473 डिगरी है समय प्रेमा चलें बताई फॉर्मूला आपको कभी है प्रिश्टन दे देते हैं, कोई Green Vid से कोई डिग्री दे देंगे, और एक देशा अंतर के विज़ चार मिनट का समय होता है, चार मिनट का अंतर होता है साले 82 में कितने मिनट का अंतर होगा हम लोग यहां से निकाल लेंगे साले 82 में 4 का गुणा कर देंगे 5, 4, 2, 10, 10, 0, 8, 42, 33 एक अंक बाद दिसमलब लग जाएगा यानि कि 330 मिनट 330 मिनट को घंटा हम बनाएंगे 60 का भाग कर देंगे 6, 5, 3, 3 बटे 6 यानि कि 1 बटे 2 तो यह कितना आगया साले 5 गंटे आप याद भी कर सकते हैं कि अपना साले 5 गंटे आगे हैं लेकिन यह हमने आपको इसलिए बताया कि अक्सर आप ऐसे प्रिश्न पूछने लगे हैं ठीक है तो आपको ऐसे निकाल सकते हैं कोई भी डिग्री दे उसमें 4 का गुणा करना है और 60 से भाग कर देना है ठीक है तो यह था हमारा UPSS C पैट 2022 का कौन सा प्रिथम पाली 15 तारीक की प्रिथम पाली का पेपर था ठीक है आसान पेशन थे हमने जल्दी जल्दी से बस आपको एक पैटन दिखा दिया बाकी चार पेपर हैं एक हो गया तीन और बचे हैं ये भी हम आपके सामने लेकर आएंगे ठीक है और बढ़िया फिर इसके बाद हम लोग प्रैक्टिस सेट सुरू करेंगे UPSS C पैट के लिए GKGS के बहुत पिष्ण पूछे जाते हैं आपको दियान रखना पैट में अगर एक अच्छा स्कोर करना है तो आप समझ लीजिए कि जीके और जीएस पे अच्छी पकड़ बनानी पड़ेगी और अच्छी से प्रैक्टिस करनी पड़ेगी क्योंकि पैट के 100 कुस्चन में से 50 कुस्चन GKGS सामान अध्यान के से पूछे जाते हैं जिन में से 10 से 12 कुस्चन आपके करेंट अफ्यर के होते हैं बाकी 40 कुस्चन इनी सब हिष्ट्री पॉलिटी जोगरफी बाकी सबजेक्ट होते हैं तो हम इसकी बढ़िया तयारी कराएंगे आपको जोड़े रहिए अच्छे से प्रेक्टिस एट पहले पेपर करेंगे इसके बाद चारों पेपर निप्टाने के बाद फिर प्रेक्टिस सेट शुरू कर देने ठीक है तो फिर चलते हैं मिलते हैं अगले सेशन में तब तक के लिए जैन